सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौराव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो में आपके बढ़ने से पहले हैं मेरे पास मैं आपसकर करने के लिए कुछ तीन खास बाते हैं आप जूस्तों पहला अपडेट है वो तो है यूट्यूब की नोटिफिकिशन को लेके पता नहीं क्या पंगा होगे नोटिफिकिशन को कभी आती है कभी न आने वाला हूँ मुंबई में 14 से 17 से दिसंबर के बीच में और यहां मैं दोस्तों मैं प्लान करता हूँ कुछ लेने का इंटरस्टिंग थेरेपी अब आप दोस्तों मुझे बताओ कि मुझे कौन से थेरेपी लेनी चाहिए और वहां पर हम क्या प्लान कर सकते हैं कुछ इ सप्लाई हो गए यह बहुत जादा कम आज बटन को तो जोर से दबाओ और उसको नीला कर तो ताकि मज़ा आ जाए आपको भी और मुझे भी और यहां दोस्तों मज़ा आ गया है उन यूजर्स को जो दोस्तों इन्वेस्ट कर चुके थे बिटकॉइन में बहुत पहले कौन लेकिन दोस्तों यहां पे यह बेवकुफी भरा काम प्लीज आप मत करना अभी के लिए आप अपनी मेहनत की कमाई को ऐसे पागलों की तरह बिटकॉइन में इन्वेस्ट मत करना क्योंकि यह दोस्तों एक टेंप्रेरी बबल है यह नीचे आएगा पहले बिटकॉइन के बा अगे एक नए अपडेट जहां पे आप अपने नीन से उठ सकते हैं अपने फेवरेट आर्टिस्ट के किसी गाने या फिर इनफाक दोस्तों किसी रिडियो सिशन के आवाज के साथ में जहां पर दोस्तों आप सिंपल अलाम सेट कर सकते हैं और जो अलक्सा है वो आपको उस प्रिटिकलोर सौंग के साथ में उठा देगी तो ये एक आचा कंसेप्ट है जहां पे अपने फेवरेट मूजिक के साथ में अपनी आख को खोल पाएंगे और ये आप डेली चेंज भी कर सकते हैं आपको सिर्फ एक कमांड देना है जो चाहेंगे वो डेली अपडेट होता बच्चा है तो ये दोस्ते बहुत ही बड़ा नंबर है मतलब almost 33% जो internet users दोस्तों है वो हैं बच्चे क्योंकि यहां पर दोस्तों mobile phones हो, tablets हो, laptops हो, सभी के हाथ में होते हैं घर में दोस्तों कईपे कुछ use कर रहे हैं, कभी कुछ poems देख रहे हैं, कभी कुछ और काम कर रहे है इन फैक्ट दोस्तों अगर आप थोड़ी से बड़े हो जाते हैं, तो आपके बास में घर में computer है, आपके अपना homework कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी चीज है, लेकिन दोस्तों यहां पे इसको लेकि चिंता भी चेता जारे हैं, क्योंकि जो बच्चे हैं, उनके साथ दोस्त आपके से वो है 8,000 और 16,000 रुपे, ये दोस्तों प्रवाइड करते है noise cancellation, तो ऐसे में अगर आपको पसंद आओ टेक्निका, अगर दोस्तों आपको चाहिए noise cancellation, तो आप शायद इनके ने जो earphones हैं, जो earphones हैं, वो आप ट्राइक कर सकते हैं, 8,000 और 16,000 आले की price हो जादा ही लेकिन definitely एक premium brand है, premium दोस्तों है products, तो price तो आपको पे करनी ही पड़ेगी, दोस्तों अगला update है, वो निकल गया आता है, यहाँ पे Nokia 6K 2018 variant को लेके, और यहाँ में दोस्तों फोटोस लीक हो गई है, फोन देख लो आप आगे से कैसा होगा, पीछे से कैसा होगा, शायद 2017 variant भ वो आ जाएगा फोन में पीछे की तरफ, और यह है भईया concept Nokia 6 का, देखते हैं कि यह market में कब तक आता है, और किस price पर आता है, और क्या इस बार भी Nokia Snapdragon 430 के साथ जाएगा, या at least थोड़ी शरम करके 660 बगरे कुछ लगा देगा इस फोन में, दोस्तों अगला update है, वो रिग किसे control कर सकते हैं, जैसे कि आप दोस्तों करते हैं, अपने किसे normal हाथ को, तो यह एक बहुत ही कमाल की बात है, और यहां पर दोस्तों फूरा प्यानो बजाया गया, जो कि बहुत ही complex, दोस्तों टोन थी, लेकिन बढ़े ही आराम से उस तो जो प्रसेटिक था, यहां पे hand, वो play कर पारा था, बिकॉज यहां पे, जो अंगुली हैं, दोस्तों, उनका movement काफी एक्दम natural था, तो यह एक अच्छा update है, जो आगे जलके काफी लोगों की शाहिद मदद कर पाएगा, तो दोस्तों अगला update निकल का आता है, वो है भाया, हमारे space X की तरफ से, और यहां प उसके एक नया concept है, और ऐसे में आगे चलके, अगर आपको सफर करना होगा कोई अंतरिक्ष में, तो आपके लिए शाहिद जो ticket होगी, वो दिल्ली बॉंबी जितनी होगी, मैं ज्यादा बोल रहा हूँ, आपके ऐसा होने नहीं वाला है, दोस्तों, अगला update है, वो यहां प मतलब अभी, क्या है, OPPO भी काम कर रहा था, Xiaomi भी काम कर रहा है, गलत बात है, कुछ अगर unique कर लोगे, तो क्या बिगर जाएगा, लेकिन एक बार iPhone ने कर दिया, तो सब को चाहिए था कि सबका phone जो पीछे से दिखे, कि iPhone 10 है, iPhone 10 है, गलत बात है, तो सब जो अगला update है, वो इन devices हैं को देखने को मिल जाएगा, इसका OEM कौन होने वाला है, लेकिन दो सब्सक्राइटिक कमपनी है, वो basically touchpads के अंदर बहुत famous है जो कि आते हैं आपके laptop को गरे के अंदर, और यहाँ पर दोस्तों अभी इसने unveil कर दिया है, इन display fingerprint scanner जो कि एक बहुत ही कमाल की बात है, दोस्तों अगला update है, वो निकल के आता है, यहाँ पर Google के AR stickers को लेके, और यहाँ पर अगर आपके पास में है एक Pixel phone अगर आपको update मिल गया है Android 8.1 का, तो आप दोस्तों enjoy कर सकते हैं इन AR stickers को, जहाँ पर दोस्तों AR core है, उसकी मुदद से आप बड़ी आराम से अलगलों जो characters से हो place कर सकते हैं, अपने सामने जो view है उसके अंदर, और वो दोस्तों आपके जो environment में ऐसे घुल मिल जाएंगे, जैसे वो उसी का हिस्सा हो, वहाँ पर shadows भी है, वहाँ पर आप दोस्तों उनको zoom in, zoom out, चोटा बड़ा सब कुछ कर सकते हैं, आप basically fun step वाले कुछ photos क्लिक कर स सकते हैं अपने pixel smartphone से, दोस्तों अगला update निकल के आता है, वो है यहाँ पर इंडिया के लिए एक बहुती कमाल news, जहाँ पर दोस्तों survey यह कहता है, कि जो Asia Pacific region है, वहाँ पर दोस्तों इंडियन्स जो है, वो सबसे जादा video content देखते हैं, तो अच्छी बात है यार, हम इंडि और video consumption में, Asia Pacific region में उस्तों बन गया है, यहाँ पर नमबर वन, दोस्तों यहाँ पर अगला update है, वो निकल के आता है, यह Android Oreo को लेके और, दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर दुनिया में सिर्फ 0.5% devices तक पहुँच पाया है, अभी, जहाँ दोस्तों नमबर वन पर तो है, वो ह जहाँ कि यह बुरी बात नहीं है, बुरी बात दोस्तों वो है कि बहुत से लोग अभी भी ginger bread या फिर ice cream sandwich यूज कर रहे हैं, और Android में updates तो यह बड़ा ही पंगाई है, अभी आपके बास में क्या है, मैं बार बार पूछता हूँ, लिकिन एक बार आज वापीस पूछ लेत हैं, जहाँ पर प्रवाइड कर दी है अपनी 4G coverage, तो यह बहुत ही अच्छी बात दोस्तों बहुत ही hard terrain है वहाँ पे, लेकिन फिर भी वहाँ पर जो users है, वो at least उसनों 4G को use कर पाएंगे, तो यह अच्छा काम कर रहा है ATL, अभी दोस्तों cover करने वाला है North East को, उसके निकल के आता है Samsung Galaxy S9 को लेकिए और यहाँ पर दोस्तों report से कहती है कि इसमें होने वाला है एक improved iris scanner, जो अलग-अलग conditions में अगर आपने चश्में लगाए हैं, दोस्तों तरह-तरह के उसके बावजूद भी आपके iris को scan कर पाएगा, तो आपके iris को scan कर पाएगे phone को lock unlock, त बस वो camera के side मत लगाना, बाकी iris लगाओ जो मरजी लगाओ, यह है मेरा एक frank opinion, आप दोस्तों क्या कहते हैं इसके बारे मुझे बताना जरूर नीचे comments में, दोस्तों यहाँ पर जगल अपडेट है, वो निकल के आता है यार Xiaomi की तरफ से, और शायद दोस्तों ऐस सुकता है जल्दी future में कि Xiaomi अपनी एक electric car इंडिया में लेके आ जाया है, मतलब Xiaomi toothbrush से लेके बनाता है, smartphone से लेके तकिये से लेके तकिया बनाता है, शायद बनाता होगा, उसके रहा दोस्तों यहाँ पर electric car जो है, वो शायद इंडिया में लेके आ सकता है, अभी देखते हैं यहाँ पर क वीडियो को भी तो लाइक के शेयर नहीं किया, तो लाइक पिर देजिए, शेयर भी कर देजिए, और चैनल को सब्सक्राइब पढ़ना बिल्कुली मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ, फिलाल फिली इतना हैं दोस्त को जेंद बंदे मातरम